UTI से जब हम pan card बनाते हैं तो हमें जो pan card का फॉर्म रहता है उसका जो है फर्स्ट पेज, सेकंड पेज और हम जो है एड्रेस प्रूफ में, आइडेंटिटी प्रूफ में और जैसे कि डेट ऑफ बर्थ प्रूफ में हम जो भी डॉक्यूमेंट्स लगा रहे हैं, जैसे कि आधार कार्ड या फिर कोई अदर डॉक्यूमेंट्स, तो उस डॉक्यूमेंट्स को हमें जो है pan card का जो फॉर्म है उसके साथ हमें लगाकर जो है UTI के ऑफिस में जो है जमा करना होती है, या फिर हम जो है पोस्ट ऑफिस के माध्यम से भी सेंड कर सकते हैं। तो यहाँ पर जो है बहुत से लोगों के मन में ये सवाल है कि हमें जो है UTI के ऑफिस में जो है pan card के डॉक्यूमेंट्स जो है जमा करना चाहिए या फिर नहीं करना चाहिए, या फिर क्या हम जो है pan card के डॉक्यूमेंट्स अगर हम जमा नहीं करेंगे तो क्या हमारा जो pan card है वो नहीं बन पाएगा या फिर बन पाएगा। तो ये सारे सवालों के जवाब मैं आपको जो इस वीडियो में देने वाला हूँ। इस वीडियो को आप पूरा देखें। अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए, ऑल नोटिफिकेशन को सिलेक्ट कीजिए, जिससे कि आने वाली सभी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं हम जो है UTI की वेबसाइट पर हैं, जिसमें कि मैं जो है मेरी CSC आईडी से लॉगिन हूँ, जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं आपके लिए जो है सबसे जो है एंड में यहाँ पर आप देख सकते हैं अदर सर्विस के बाद में यहाँ पर आपके लिए जो है एक ऑप्शन देखने को मिलता है फिजिकल डॉक्यूमेंट्स रिसिप्ट। अब यहाँ पर आप देखेंगे तो फिजिकल एप्लीकेशन, और यहाँ पर आपके लिए जो है यहाँ पर देखने को मिलता है फिजिकल डॉक्यूमेंट्स पेंडिंग रिपोर्ट। तो यहाँ पर हम क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने जो pan card बनाए हैं उन pan card के यहाँ पर आप देख सकते हैं जो है मैंने फिजिकल डॉक्यूमेंट्स जो है सेंड नहीं किए अभी, जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो आपके लिए जो आप pan card बना रहे हैं उसके जो है फिजिकल डॉक्यूमेंट्स आप जो है पोस्ट ऑफिस के माध्यम से सेंड कर सकते हैं, या फिर आप जो है UTI के जो है नियरेस्ट ऑफिस में जाकर भी जमा कर सकते हैं। तो ये आपके लिए जो है काफ़ी ज़रूरी है आपके लिए जो है फिजिकल वेरिफिकेशन के लिए।
आपके पहले सवाल का जवाब यही है कि आपके लिए जो है UTI के ऑफिस में डॉक्यूमेंट्स जमा करना होती है फिर नहीं करना होती है। तो आप UTI से फिजिकल मोड से जो भी pan card बनाएंगे उन हर एक pan card का आपके लिए जो है डॉक्यूमेंट्स UTI के ऑफिस में जमा करना होगी। किन लोगों के डॉक्यूमेंट्स आपने जमा कर दिए हैं और किन लोगों के जो डॉक्यूमेंट्स हैं वो अभी पेंडिंग में है, तो इस तरह से आप जो है ये स्टेटस भी चेक कर सकते हैं।
अब हम बात करते हैं कि आपका जो जैसे कि आपने आज एक pan card बनाया और उसके आप डॉक्यूमेंट सेंड नहीं करेंगे जब तक कि आपका जो है pan card बनेगा या फिर नहीं बनेगा। तो जैसे कि मान लीजिए आपने एक pan card बनाया आज, और इसके बाद क्या होगा कि आपका जो pan card है वो जो है तीन से चार दिन के अंदर आपकी जो है ईमेल आईडी पर सेंड कर दिया जाएगा। और ईमेल आईडी पर सेंड करने के बाद आपका जो फिजिकल pan card है वो आपके जो है आपने जिस भी कस्टमर का या फिर जिसका ही बनाया है उसका जो pan card है वो उसके जो है पोस्ट वाले एड्रेस पर सेंड कर दिया जाएगा, जो कि दस से पंद्रह या फिर बीस दिन या फिर जो है ज़्यादा रूरल एरिया है तो वहाँ पर जो है ज़्यादा टाइम भी लग सकता है। तो जो है pan card सेंड कर दिया जाता है। pan card तो जो है बन जाता है, लेकिन आपके लिए जो है फिजिकल डॉक्यूमेंट्स भी जो है UTI के ऑफिस में जो है जमा करना काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो आप भी जो है आपने भी जितने भी pan card बनाए उन सभी pan card के जो है आप जो है फिजिकल डॉक्यूमेंट्स UTI के ऑफिस में अपने नियरेस्ट का UTI ऑफिस जानने के लिए यहाँ अप्लाई न्यू पर क्लिक कीजिए। यहाँ apply for new PAN forty nine है, इस पर क्लिक कीजिए।
जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं अब आपके सामने जो है ये पेज ओपन होगा। यहाँ ओके पर क्लिक कीजिए। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं ये लिखा है फिजिकल मोड। फिजिकल मोड में ही आपके लिए जो है डॉक्यूमेंट सेंड करने की आवश्यकता होती है। अगर आप जो है digital mode से बनाएंगे तो आपके लिए कोई भी डॉक्यूमेंट सेंड करने की आवश्यकता नहीं होती। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये लिखा है U T I I T S L office, यहाँ पर क्लिक कीजिए। जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आपके पास जो है एक नया पेज ओपन होगा। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं आपके लिए जो सबसे नीचे आना है और यहाँ पर आप देख सकते हैं ये लिखा है click here for more U T I I T S L office locations, यहाँ पर आप क्लिक कीजिए। जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर अब आपके पास जो है एक नया पेज ओपन होगा। अब आप यहाँ पर आप देख सकते हैं ये लिखा है फाइंड your nearest branch, तो यहाँ पर आपके लिए जो सिटी को सिलेक्ट करना है, आपकी जो भी सिटी है, तो यहाँ पर आपके लिए जो सिटी को सिलेक्ट कर लेना है। जैसे कि यहाँ पर मैं जो है हैदराबाद को सिलेक्ट करता हूँ तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हैदराबाद में यहाँ पर जो है जहाँ पर भी जो है UTI ऑफिस है यहाँ पर उसका जो है एड्रेस दिया हुआ है। तो आप चाहें तो इस एड्रेस पर जाकर भी जमा कर सकते हैं। अगर आप चाहें तो पोस्ट ऑफिस के माध्यम से भी जो है डॉक्यूमेंट सेंड कर सकते हैं। और आपके लिए जो डॉक्यूमेंट्स है वो जो है UTI के ऑफिस में जमा करना बहुत ही आवश्यक है, तो इसलिए आप भी जो है डॉक्यूमेंट्स को जमा करें।